Hello everyone, welcome in our YouTube channel Exam Shadow. आज मैं The Hindu का एक आर्टिकल आप लोग के सामने एनालिसिस करके बताऊंगा और देखेंगे हम लोग कि एक आर्टिकल में कितनी अच्छी और कितनी सारी इन्फॉर्मेशन हो सकती है, राइट। आज जो हम आर्टिकल एनालिसिस करने वाले हैं उसमें हम देखेंगे ये आर्टिकल time to prohibit जजेस फ्रॉम जॉइनिंग पॉलिटिक्स। इसको लिखा है कालीस्वरम राज ने, जो कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ India के लॉयर हैं। इस आर्टिकल में सबसे पहले देखने वाली बात तो ये होगी कि देखिए इसका फ्लो देखिएगा आप कि कैसे इंट्रोडक्शन है और फिर लास्ट में कैसे इधर कंक्लूजन इन्होंने लिखा हुआ है, और साथ ही साथ बॉडी पार्ट में आप देखेंगे कि कितने सारे फैक्ट्स अपने आर्ग्यूमेंट को सस्टेन करने के लिए, सब्सटेंशिएट करने के लिए इन्होंने दे रखा है। ठीक, दूसरी चीज़ हम देखेंगे कि ये अगर एक मेंस का क्वेश्चन अगर होता कि जजेस को कैसे बिहेव करना चाहिए तो उसके लिए कौन से पॉइंट इस आर्टिकल से निकल सकते हैं, और साथ ही साथ मेंस के अलग अलग टॉपिक से अगर हम कुछ यहाँ से उठा सकते हैं कि नहीं, और फिर एक बात प्री के लिए कौन सी इन्फॉर्मेशन यहाँ से हमको देखने को मिलती है जो इम्पोर्टेंट है, राइट। तो ये हम इस आर्टिकल के थ्रू एनालिसिस करने की कोशिश करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखते हैं कि इसका इंट्रोडक्शन में इन्होंने बताया है कि कंटेक्स्ट क्या है इस आर्टिकल का। कंटेक्स्ट में बता रहे हैं कि कैसे जस्टिस अभिजीत गंगोपाध्याय, जो कि कलकत्ता हाई कोर्ट के जज थे, रिसेंटली रिज़ाइन कर दिया है और बीजेपी ज्वाइन कर लिया है। ठीक, उसके बाद उन्होंने उनका कुछ कंडक्ट बताया कि कैसे कैसे उनके पास, उनके बारे में पास्ट कंडक्ट जो है वो आ, क्या आ, क्या कहते हैं, वो कंडक्ट उनके कंट्रोवर्शियल थे, उससे हमको मतलब नहीं है। ठीक, आ, इस इस पार्ट से। अब साथ ही साथ एक बात ये बोलते हैं, यहाँ पे आर्ग्यूमेंट रखना स्टार्ट करते हैं कि भाई आ, एक चीफ जज, एक जज जो है ज्वाइन करता है पॉलिटिक्स के बारे में या एग्जीक्यूटिव ज्वाइन करता है, तो इसके बारे में क्या होना चाहिए क्या नहीं होना चाहिए। तो एक आर्ग्यूमेंट रखते हैं कि फॉर्मर यूनियन मिनिस्टर जो अरुण जेटली जी थे, उन्होंने एक बार बोला था कि कोई भी जज अगर कहीं कुछ ज्वाइन करता है एग्जीक्यूटिव तो उसके लिए कूलिंग ऑफ पीरियड होना चाहिए। कूलिंग ऑफ पीरियड का मतलब कि जैसे आप अगर जज से रिटायर हुए हैं तो कम से कम दो साल तीन साल जो भी कूलिंग ऑफ पीरियड है तब तक आप कोई न्यू पार्टी या कुछ भी एग्जीक्यूटिव ज्वाइन नहीं कर सकते। ऐसा क्यों? इसलिए कि ये शो नहीं होना चाहिए कि pre retirement judgments are influenced by desire for post retirement judgement. मतलब अगर आप तुरंत ज्वाइन कर लेंगे, जज हैं, तो ऐसा शो होगा कि भाई आ, आपने जो आपकी आकांक्षा थी ज्वाइन करने की, आपका एस्पायरेशन था, इसलिए आपने जजमेंट जो है वो गवर्नमेंट के फेवर में दिया, राइट, प्री रिटायरमेंट जजमेंट, जिससे कि आप पोस्ट रिटायरमेंट अच्छी पोस्ट ले सके, अच्छी पोजीशन ले सके। तो ऐसा नहीं होना चाहिए। ठीक, ऐसा फिर जब इस बात को गंगोपाध्याय जी से पूछा गया तो गंगोपाध्याय जी ने बोला कि ऐसा कोई रूल नहीं है, इसलिए मैं इसको नहीं मानता, राइट। तो ये यहाँ तक इंट्रोडक्शन में हुआ। अब नेक्स्ट बोलते हैं नो लीगल बार। बताते हैं ये इस आर्टिकल से ऑथर कि भाई ऐसा कोई लॉ भी नहीं है जो जजेस को रोके कहीं कोई पार्टी ज्वाइन करने के लिए। ये हिस्ट्री बताते हैं कि जब कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में डिस्कशन हो रहा था तो के टी शाह जो मेंबर थे उन्होंने सजेस्ट किया कि भाई there should be some legally law, right, कुछ लॉ होना चाहिए जिससे कि uh, कोई जज है वो एग्जीक्यूटिव पोस्ट ना ले सके, ठीक। लेकिन कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने इसको नहीं माना। इसको इसलिए नहीं माना, उन्होंने बोला कि भाई जुडिशियल बिहेवियर, जज का जुडिशियल बिहेवियर को एक्सटर्नल लॉ बना के रोकना सही नहीं है, क्योंकि कल को आप फिर से कोई लॉ बना दोगे और जज पे बिहेवियर में आ, कुछ रूल रेगुलेशन ला दोगे तो जज इंडिपेंडेंट नहीं हो पाएगा और जिससे कि वो निर्णय सही से, डिसीजन सही से नहीं ले, ले पाएगा, ठीक, ये उन्होंने बोला। फिर साथ में ये बताते हैं, आगे एक नया आर्ग्यूमेंट देते हैं कि एक तो ये इसलिए कोई लॉ नहीं है, दूसरा ये बोलते हैं कि भाई अगर आप जजशिप एक्सेप्ट कर रहे हो, जज बनने के लिए आपको पता है कुछ रूल्स होते हैं, क्राइटेरिया होता है, लॉयर्स ही जज बनते हैं, लेकिन बहुत दिनों तक लॉ उनको प्रैक्टिस करना होता है। तो लॉयर्स अगर जज बनते हैं तो वो क्या करते हैं कि अपना बहुत सारा फ्रीडम जो है वो सेक्रीफाइस करते हैं। लॉ जज बनने के बाद वो आम आदमी नहीं रह जाते हैं, ठीक। और ये आगे बताते हैं restraint becomes the norms which also reduce the space for personal aspiration. साथ ही साथ आप पर्सनल ज़्यादा एम्बिशन नहीं रख सकते हैं जज बनने के बाद कि आप सोचें कि अब मैं जज बनने के बाद, ठीक है, लोकसभा का चुनाव लड़ूंगा, राज्यसभा का चुनाव लड़ूंगा, मंत्री बनूंगा, मिनिस्टर बनूंगा, वो नहीं रख सकते, ठीक। लेकिन साथ ही साथ ये बताते हैं कि जजेस को बहुत सारे पावर्स एंड प्रिविलेजेस भी होते हैं। एक तरफ कुछ सेक्रीफाइस होते हैं लेकिन प्रिविलेजेस भी होते हैं। कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल 217 एंड आर्टिकल 124 फोर के बारे में ये बताते हैं। जो ये जो ये दोनों आर्टिकल है प्री के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो सकता है। ये हाई कोर्ट जज के रिमूवल की बात करता है। इसमें बोलता है कि भाई हाई कोर्ट जज जो है वो इम्पीचमेंट के थ्रू, पार्लियामेंट का प्रोसीजर है, इम्पीचमेंट के थ्रू ही हटाया जा सकता है, आसानी से नहीं हटाया जा सकता, ठीक। जैसे कि कोई भी मान लीजिए मंत्री, आ, अभी आज आपको पता होगा हरियाणा के सीएम मनोहर लाल खट्टर ने रिज़ाइन कर दिया, अब उनको हटाया गया या बोला गया अलग बात है, लेकिन जज को ऐसे नहीं बोल सकते कल को कि आप चलिए हरियाणा हाई कोर्ट के जज आपको हटाया जा रहा है, नहीं, उसके लिए पूरा प्रोसेस होता है, ठीक। एक तो ये हो गया, ये उनसे जिससे कि उनको सिक्योरिटी ऑफ टेन्योर मिलता है। नेक्स्ट है आर्टिकल 215, जो ये बोलता है कि जो हाई कोर्ट जज है वो एक कोड ऑफ रिकॉर्ड की तरह काम करेगा। कोड ऑफ रिकॉर्ड क्या होता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसको समझिए आप। Code of record, code of record मैं आपको बताता हूँ। ये देखिए, कोड ऑफ रिकॉर्ड में हाई कोर्ट को दो पावर मिलती है। एक तो ये होता है कि जज का जो भी जजमेंट है, है ना, सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट का, वो एक उसका जो मेमो, उसका जो ऑथेंटिकेशन है, वैलिडिटी है, वो एक रिकॉर्ड के जैसे काम करेगा और एक एविडेंस के जैसे काम होगा। इसीलिए आप सुनते हैं कि सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट आया था, हाई कोर्ट का जजमेंट आया था कि अब ऐसा नहीं हो सकता, वैसा नहीं हो सकता। जैसे डाइवोर्स केस की बात करें, है ना, हाई कोर्ट, अलग-अलग हाई कोर्ट जजमेंट देती है, तो उस हिसाब से अब वो रूल बन जाता है, नॉर्म बन जाता है कि कोई भी एडवोकेट फर्दर केस लड़ता है तो उस जजमेंट को कोट कर सकता है। यहाँ पे भी हम देखेंगे इन्होंने आर्टिकल में बहुत सारे जजमेंट को कोट किया है। दूसरा जो कोर्ट ऑफ रिकॉर्ड्स का मतलब होता है, they are, there are, they are recognised as legal proceeding and legal references, है ना। It has the power to punish for contempt of court either with simple imprisonment और विथ फाइन और विथ बोथ। मतलब जज जो है, हाई कोर्ट का जज, वो अगर उसको लगता है कि मेरी कोई बात नहीं मानी जा रही है, मेरी बात की कंटेम्प्ट या उल्ले-, अ, अ, उल्लंघन किया जा रहा है, तो उस व्यक्ति को या संस्था को, किसी को वो पनिश भी कर सकता है। तो जज को इतना सारा पावर आ जाता है, ठीक है। जब आपके पास पावर आ जाए, कुछ आप किसी को बोलें और अगर ना माने तो उसको आप पनिश कर सकते हैं, तो आपकी बात ज़रूर सुनी जाएगी, सामने वाले को पता होगा कि यार ये मुझे पनिश कर सकता है, ठीक। तो इस तरीके से वो जज के बारे में बताते हैं कि भाई जज को एक, अ, लीगल राइट्स तो नहीं है उसको, अ, हटाने के लिए, ठीक है, लॉ नहीं है, लेकिन फिर भी आप देखिए कि कितना सारा उसके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी है। फिर एक और एग्जांपल देते हैं कि एलन, अ, ये जो डर्सोविच हैं, जूरिस्ट हैं, उन्होंने बोला था कि जजेस are the weakest link in our our system of justice and they are also the most protected, है ना। Weakest link of our system of justice का मतलब क्या हुआ कि भाई जज को देना है जजमेंट, अब अगर उसको आप ब्राइब कर देते हो, ठीक है, उसको खरीद लेते हो, तो जजमेंट वो बायस दे देगा, वीकेस्ट लिंक हो गया। उसको कोई आप, अ, प्रॉमिस कर देते हो, पोस्ट रिटायरमेंट का लालच दे देते हो कि आपको हम ये बना देंगे वो बना देंगे, तो वीकेस्ट लिंक हो गया, लेकिन मोस्ट प्रोटेक्टेड भी हो गया। ये भले वीकेस्ट लिंक है लेकिन इतना प्रोटेक्ट किया जा रहा है कि उसको आप हटा नहीं सकते हो, उसका वो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट फाइल कर सकता है, इतनी सारी चीज़ें उसको इंडिपेंडेंट बनाने के लिए आप प्रोटेक्शन दे रहे हो, राइट। तो ये कोट, अ, आप कहीं कभी ऐसे वगैरह में यूज़ कर सकते हैं, पैराफ्रेज करके यूज़ कर सकते हैं। आगे बात कर रहा है जुडिशियल कंडक्ट की। इन्होंने बात की है कि भाई एक जज का कंडक्ट कैसा होना चाहिए। तो देखिए पैराग्राफ 3 ऑफ थर्ड शेड्यूल की बात कर रहा है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। पैराग्राफ 8 थर्ड शेड्यूल हमको पता है कि ओथ एंड अफर्मेशन की बात होती है अलग-अलग कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट के लिए, लेकिन इसमें आपको ये पता होना कि 8 पैराग्राफ भी, ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, राइट। और जो जज का, अ, ह-, हाई कोर्ट जज का ओथ होता है वो 8th पैराग्राफ में, सबसे लास्ट पैराग्राफ में, ये आप याद रखिएगा, है ना।
इसमें ये बोल रहा है कि जो जो जज है वो ये ओथ लेता है कि he will perform his duties with without fear or favour, affection or ill will. ठीक, पहला, सबसे पहला जब आप जज बनते हो तो आप सबसे पहले शपथ लेते हो, ओथ लेते हो। दूसरा, ये बात कर रहा है the Bangalore principle of judicial conduct. ये एक प्रिंसिपल है जो कि किसने बनाया था, जुडिशियल इंटीग्रिटी ग्रुप, एक एनजीओ जैसा है जिसने ये एक प्रिंसिपल बनाया है। ठीक, इस प्रिंसिपल का इंटरनेशनल एक्सेप्टेंस भी है। इसमें ये बोलता है कि जजेस को कैसे बिहेव करना चाहिए, क्या एथिकल कंडक्ट होना चाहिए। तो बोल रहा है कि the declaration enlist certain judicial values like independence, impartiality, integrity, propriety, equality, competence and diligence. देखिए ये ये वर्ड्स हैं, ये कीवर्ड्स हैं, है ना। ये कीवर्ड्स आप कहाँ एथिक्स के आंसर में यूज़ करेंगे। इंडिपेंडेंस जज हो, इम्पार्शियल हो, इंटीग्रिटी हो, प्रोपरेटरशिप हो, इनका मतलब इक्वालिटीज। देखिए ये सब कीवर्ड्स, ये रिपोर्ट वगैरह आप कीवर्ड्स में आंसर में लिखेंगे जिससे आपको अच्छा मार्क्स मिलेगा। साथ ही साथ ये बता रहा है, यही जो Bangalore principle of judicial conduct बोलता है कि जजेस को पर्सनल बायस नहीं लेना चाहिए डिसीजन मेकिंग में, ठीक है। फिर साथ ही साथ बोलता है कि आपको पब्लिक का कॉन्फिडेंस मेंटेन रख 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 के चलना है, लोग पर, लोगों को जजेस पर भरोसा होना चाहिए, राइट। और ऑल्सो ये बोलता है कि the declaration against the जज making comments that might reasonably be expected to affect the outcome outcome of case. मतलब जज को ऐसा कोई कमेंट नहीं देना चाहिए जिससे कि केस का आउटकम अफेक्ट हो, है ना। तो ये सब चीज़ें जुडिशियल के बारे में, जजेस के बारे में ये बता रहे हैं। आगे ये इस कोड में बहुत सारी चीज़ों का इन्होंने जिक्र किया है। A judge shall conduct himself or herself in way that is consistent with the dignity of judicial office. कि आपको इस बात का पता होना चाहिए कि भाई आप एक जज जैसे पोस्ट पे हो, तो ऐसा काम कुछ भी ना करो जो कि आपके इस पोस्ट का गरिमा को भंग करे, ठीक। ये सारी चीज़ ये बता रहे हैं। फिर देखिए साइमन रिकफील्ड रिफकाइंड यूएस के जज थे, उन्होंने ये भी बोला है कि court room sooner or later becomes the image of the जज that it will rise or fall to the level of presiding जज। ये एग्जाम्पल देके बताते हैं कि भाई यूएस के जज ने बोला है कि जैसा एक जज होगा वैसे ही उसका कोर्ट रूम कहलाएगा। तो अगर जज का बिहेवियर अच्छा होगा तो कोर्ट रूम भी अच्छा कहलाएगा, अगर बिहेवियर ख़राब होगा तो जज की इमेज के हिसाब से वो ख़राब होता जाएगा। फिर जब मैं बोल रहा था कि डिफरेंट डिफरेंट केसेस दिया, ये केस आपको ज़्यादा याद नहीं रखना है, केस का नाम बस आप ये समझ लीजिए कि हर केस में बेसिकली ये कहा गया है कि जज को जो है इम्पेकेबल इंटीग्रिटी होना चाहिए, अपराइट बिहेवियर होना चाहिए, जज हमेशा ऐसे काम करना चाहिए, ठीक है। सो इस पर फिर all India जजेस association versus union of India में कहा गया है कि society's expectation from judicial officers.
ठीक, court spoke of society's expectation, मतलब सोसाइटी भी जजेस से कुछ एक्सपेक्ट करती है। हाँ, सोसाइटी भी चाहती है कि जज इम्पार्शियल हो, सोसाइटी को भी भरोसा होता है, तभी तो हम कोई लड़ाई होती है तो क्या बोलते हैं, चल तुझे मैं कोर्ट में देख लूँगा, कोर्ट में देख लूँगा। कोर्ट में देखने का मतलब यही है कि हमारा भरोसा है, और वो भरोसा तभी कायम रहेगा जब जजेस जो हैं एथिकली बिहेव करेंगे, जब इम्पार्शियलिटी बिहेव, बिहेव करेंगे, है ना, विदाउट एनी बायस बिहेव करेंगे, उनको किसी पॉलिटिकल पार्टी से किसी लालच से मतलब नहीं होगा, तभी भरोसा बना रहेगा। ठीक, ये सारी चीज़ें ये बताते हैं कि आ, क्या क्या करना चाहिए। फिर ये ये भी बोला जा रहा है इस आर्टिकल में कि ऐसा पहली बार नहीं हो रहा है कि कोई जज पॉलिटिकल पार्टी ज्वाइन करता है। 1967 में chief justice Koka Subba Rao resign to contest the presidential election, ठीक है, एंड 1983 में सुप्रीम कोर्ट के जज बहरुल इस्लाम रिज़ाइन किए थे राज्यसभा मेंबर का क्या बनने के लिए, मेंबर बनने के लिए राज्यसभा का, मतलब एमपी बनने के लिए। फिर लेकिन इन्होंने इन्होंने आगे बोला कि भाई ऐसा नहीं है कि जो पास्ट में अगर कुछ ख़राब चीज़ें हुई है तो प्रेजेंट में भी होना चाहिए, ठीक। ये तो ये दोनों चीज़ बता रहे हैं कि भाई पास्ट में हुआ लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि प्रेजेंट में भी ख़राब चीज़ हो रही हो तो उसको आप एक्सेप्ट कर लो, है ना। और अब ये बात करते हैं कि कंक्लूजन की। तो कंक्लूजन में देखिए कैसे इन्होंने एक वे अहेड सजेस्ट किया कि भाई हमको एक अपॉर्चुनिटी मिल रही है, ठीक है। अगर हम देख रहे हैं कि आ, कैसे जज पॉलिटिकल पार्टी ज्वाइन कर रहे हैं, तो ये चीफ जस्टिस ऑफ India और सुप्रीम कोर्ट के लिए अपॉर्चुनिटी है इस मैटर में इन्वेस्टिगेट करें सीरियसली और देखें कि किस तरीके से इस तरीके के एक्शन को अवॉइड किया जा सकता है, रोका जा सकता है, ठीक। और it could lead to one of the most awaited steps toward reforming the judiciary. Judiciary में जो रिफॉर्म करने हैं उसको भी एस, आ, हम कर सकते हैं, है ना। तो इस तरीके से उन्होंने कंक्लूड कर दिया है। तो ओवरऑल अगर आप देखेंगे तो कैसे पूरे आर्टिकल से बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ समझ में आ रही है, बहुत सारी चीज़ें लिखने का तरीका ये हमको पता चल रहा है, कंक्लूड कैसे कर रहा है ऐसे को या किसी आर्टिकल को ये हमको पता चल रहा है, कौन सा हम यहाँ से कोट उठा सकते हैं ये भी हम देख रहे हैं। तो थैंक यू वेरी मच. मुझे लगता है कि आपको ये आर्टिकल अच्छा लगा होगा और मैं कोशिश करूँगा कि हर रोज़ ऐसे आर्टिकल बनाते रहूँ। Thank you again.